हम सब लोग इस ब्रहमांड में रहते हैं हमारा स्थित्व इसी ब्रहमांड तक सीमित होता है लेकिन जिस तरह से एक सिक्के के दो पहले होते हैं उसी तरह ब्रहमांड भी सिर्प एक नहीं होता बलकि एक मल्टिवर्स नाम की भी थ्योरी होती है जो की कहती है कि हमारे ब्रहमा पर रहते होंगे इस मुवी की कहानी बिल्कुल इसी प्याधारीत है यह कहानी है भविष्य की जब हम इनसानों ने बहुत ज़्यदा तरक्शी कर लिए हैं और हम इनसान खुद से ही वार मौल बना लीते हैं जिससे हम एक भरमाण से दूसरे ब्रमान की भी यात्रा कर सकते हैं लेकिन इनसान मानवजाती का सर्वनास होने से बचाने के लिए ब्रमानड़ की भीच की यात्रा को illegal crime स्रेडी में डाल देता है जिससे अब कोई भी इनसान एक ब्रमान से दुसरे ब्रमान का सफर नहीं कर सकता था क्योंकि ये कानुनी रूप से एक जुर्म होता है लेकिन यूला नाम के एक सक्स बार बार ये crime करता है और हर बार एक ब्रमान से दुसरे ब्रमान के बिच यात्रा करता रहता है और इसका ऐसा करने के पीछे एक बहुती बड़ा reason होता है जो की हम आगे कहानी में जानेंगे वीडियो को पूरा देखे क्योंकि ये कहानी आपको सपनों की दुनिया में ले जाने वाली है और काफी रूमान चित भी है कहानी की सुरुआत में में लॉलेस नाम के कैदी को दिखाये जाता है जिसकी लाइफ अभी काफी खत्रे में होती है क्योंकि एक सक्स की आवाज हमें यहाँ पे सुनाए पड़ती है जो की लॉलेस को मारने की धमकी दे रहा है अब इसके बाद लॉलेस को भारी पलीस सुरक्षा के बीच एक जगह से दूसरी जगह पे सिप्ट करना होता है क्योंकि यहाँ की जेल में उसकी जान को खत्रा है जेल से भार आते वक्ट एक कैदी लॉलेस को चढ़ाता है जिसके जवाब में लॉलेस घुसे में उसके सेल के दरवाजे पे लात मार देता है और हम देखते हैं कि लॉलेस की एक इलाथ से सेल के मोटे सरीय का दरवाजा भी टेड़ा हो जाता है जिससे यहां पर हमें पता लगता है कि लॉलेस कोई आम इंसान नहीं है भार जैसे ही पुलिस लॉलेस को गाड़ी में रखती है कि तब ही यहां पर कोई अंजान आदमी अकल तो बिल्कुल लॉलेस से मिलती है और यह अंजान आदमी और कोई नहीं बलकि यूला ही होता है जिसका जिक्र मैंने मुवी की सुरुवात में क्या था यूला यहां से भागता कि तब ही यहां पर एजेंट्स आ जाते हैं जो कि यूला पर गंद से फायर कर देते हैं औ दोनों मल्टिवर्स एजेंट होते हैं यानि कि यह किसी भी क्राइम को रोकने के लिए किसी भी भ्रमाण में आ जा सकते हैं यूला भागते भागते उस जगे पर आ जाता है जहां पर वार्मौल का पोर्टर खुलने वाला होता है जिससे यूला इस भ्रमाण से हमेसा के लि है तब ही यहाँ पर रोडेकर भी कार में आ जाता है अर यह दोनों यूला को घिर लेते हैं लेकिन इसी पन्य यहां पर वर्मूल का पौर्टल खुल जाता है और यह यह तिन्यों टेलिपोर्ट हो के alpha universe आ जाते हैं जहांपे सारे के सारी welte वर्स के एजेंट्स रहते हैं यहां पर यूला को सजा सुनाई जाती है कि यूला ना गैर कानुनी तरीके से कई बार अलग-अलग भ्रमान की यात्रा की है साथ ही यूला को उसके सारे क्राइम बताय जाते हैं कि किस तरह से उसने अपने अलग-अलग भ्रमान में रहने वाले दुसरे ब्रमांड में यातरा किया करता था लेकिन एक बार उसने एक ब्रमाड में गल्टी से अपने हमसकल को मार दिया था जिसके बाद उसके हमसकल की सारी पावर्स यूला के अंदर आ गई थी और यूला पहले से कई ज़्यादा ताकत पर हो गया था इससे यूला को पता लग जाता है कि अगर वो सारे भ्रमांडों में जाकर अपने हमसकलों को मारेगा तो वो बहुती ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा और अब तक वो अपने अलग-अलग ब्रमांडों में जाकर अपने 123 हमसकलों को मार चुका है जिससे वो बहुत तागतवर हो चुका है यूला को लगता है कि अगर वो अपने 124 वे और आखरी हमसकल को मार देगा तो फिर वो भगवान बन जाएगा और सारे बरमांडों पे सिर्फ उसका कबजा होगा और भगवान बनने की चाह में वो अपने आखरी हमसकल को भी जरूर मारेगा अब यूला को सजा सुनाने के बाद उसे जेल में बन कर दिया जाता है और कल उसे हेडेस यूनिवर्स यानि नर्क की दुनिया में भीज दिया जाएगा रोडेकर अब जेल में यूला से मिलता है और उसे बताता है कि उसे वो पुराने दिन याद आते हैं जब यूला भी एक एजेंट के रूप में काम क्या गरता था लेकिन इसके जवाब में यूला उसे बताता है कि जो मज़ा भगवान बनने में वो एजेंट बनने में नहीं होता और वो नौकर नहीं बलकि सबका मालिक बनना चाता है दूसरे दिन अब सारे एजेंट्स यूला को एक चेर से बांद देते हैं और अब Yula को Hades Universe में भीजने की त्यारी शुरू हो जाती है कि तब ही यहाँ पर Yula की गल्फेंड आ जाती है और इससे पहले वर्म होल पोटर Yula को Hades Universe ले जाता कि तब ही यहाँ पर Yula की गल्फेंड एक चुहा छोड़ देती है जिसके सरीर पे एक बॉम लगा हुआ है और इसी पल यहाँ पे एक बहुत तेज धमाका हो जाता है जिससे कई सारे एजेंट जख में हो जाते हैं और यूला यहाँ पर इस चेज का फाइदा उठा सब एजेंट्स को मारने लगता है हालाएं कि एजेंट्स भी यूला पर फायर करते हैं लेकिन यूला की रब्तार गोली को भी मात दे दिती है और अब यूला सारे एजेंट्स को मार कर वर्म होल की लोकेशन हेडेश यूनिवर्स की जगह 24 यूनिवर्स कर देता है जहाँ पर उसका आखरी हमसकल रहता है रोडेग और फन जब यहाँ पर आते हैं और यूला को यहाँ पर ना देख वो सारा माजरा समझ जाते हैं रोडेगर कहता है कि उसे पता है कि यूला कहां पर गया होगा इसलिए यूला को रोकने उन्हें भी चैरिस यूनिवर्स जाना पड़ेगा वहीं दर हमें चैरिस यूनिवर्स का सीन दिखाय जाता है जहां पर हम गेब नाम के एक पुलिस वाले को देखते हैं जो कि सारे ब्रमार्डों में यूला का आखरी हमसकल होता है यहां पर एक कातिल को दूसरी जेल में सिप्ट करना होता है क्योंकि यहां पर एक कातिल की जान को भी खत्र है तो सारे पुलिस वाले बड़ी साफदानी से इस कातिल को भार लाते हैं लेकिन तभी यहां पर फिर से यूला पुलिस पे हमला कर देता है यूला का सिकार यहाँ पे गेब होता है लेकिन गेब को लगता है कि कोई उस कातिल को मारना चारा है इसलिए वो यूला का मुकाबला करता है यूला बिल्कुल चिपकर पुलिस वाले सो मौत का खेल खेलता है पुलिस वालों को यूला कहीं भी नजर नहीं आ रहा होता और सारे पुलिस वाले अंदादून फैरिंग शुरू कर देते हैं लेकिन यूला बड़ी असानी से खेल खेल में कई प्लिस वाले को मार देता है, कि तब ही यहाँ प्रचानक से गेब को यूला दिख जाता है, गेब यूला को देख पूरी तरह सुन पर जाता है, क्योंकि यूला उसी का हम सक लोता है, और यूला प्लिस वालों को मार कर पर कई बार फैरिंग भी करते हैं लेकिन योला की बिजली जैसी फूरती के आगे गोली भी कुछ नहीं कर सकती वहीं आगे जाने पर योला 20 फूट उपर लंबी दिवार जटके से फान देता है और उसका पीछा कर रहा गेब यूस दिवार को पार कर देता है ये देख सारे पुलीस वाले खड़े के खड़े रह जाते हैं क्योंकि अभी अभी जो गेब और यूला ने किया वो एक असंभव चीज है दिवार पार करने के साथ ही यूला गेब को गन से सूट कर दीता है लेकिन खुस किसमती से गेब ने बुलेट प्रूब जैकेट पहना हुआ था ज उसे बताता है कि वो अभी काफी ठका हुआ है क्योंकि वो एक मुझरिम का सामना करके आ रहा है और साथ ही उसे बताता है कि उसे गोली भी लगी है तो फिर टीके यहां पर गेब को बताती है कि वो उसके साथ हॉस्पिटल चले क्योंकि गेब को अपनी जाच करवानी होगी पहले तो गेब ये कहकर मना कर देता है कि उसने बुलेट प्रूब सूट पहना हुआ था लेकिन बाद में वो हॉस्पिटल जाने के लिए त्यार हो जाता है अब इसके बाद गेब अपने आपको एक कमरे में बंद कर देता है और अब गेब काफी सोच में पढ़ जाता है उसे समझने आता कि उसने बीस पूर से भी उंची दिवार को कैसे फांद लिया था उसे अपने अंदर मौजूद सक्तियों का भी एहसास होने लगता है और इसी वक्त हम समझ जाते हैं कि गेब यूला के ही जितना पावरफुल है क्योंकि भरमाड में जब भी यूला एक हमसकल को मारता है तो उसकी सारी एनरजी सारी भरमाडों की हमसकल में बढ़ जाती है और अब तो मातर यूला का एक हमसकल बचावा है जिसका मतलब ये बनता है कि जितनी सक्तियां यूला के अंदर है उतने ही सक्तियां गेप के भी अंदर होंगी लेकिन फर्क सिर्फ इस बात का है कि यूला अपने सक्तियों से अच्छी तरह से वाकिप है और वो अपनी पावर्स को यूज करना जानता है लेकिन गेब को अब तक अपनी सक्तियों का कुछ भी नहीं पता था लेकिन अब वो एक बंद कमरे में अपनी बिजली जैसी फूर्थी से वाकिफ होने लगता है तो वहीं दुसरी तरफ हमें योला को एक बिल्डिंग की छट पे दिखाये जाता है और वो भी अपनी सक्तियों का प्रदसन कर रहा होता है अब इसके बाद टेके गेब को हॉस्पिटल लेके जाती है और हॉस्पिटल में गेब से मिलने के लिए कुछ पुलिस वाले आते हैं जो कि गेब से उस अजनेवी सक्स यानि योला को लेके पूस्ताज करते हैं वो गेब को पूस्ता है कि कोई भी पुलिस वाला उस सक्स की सकल को नहीं देख पाया था चूँकि गेब उसके सबसे नजदीक था तो गेबी ये बता सकता है कि वो कैसा दिखता है लेकिन गेब यहाँ पे पुलिस वाले से जूट बोल देता है कि उसने उस सक्स की सकल को नहीं देखा लेकिन उसकी पतनी टीके उसका ये जूट पकड़ लीती है और बाद में वो अकेले में गेब से पूछती है कि उसने पुलिस वाले से जूट क्यों बोला तो यहाँ पर गेब T.K को बताता है कि जिस सक्स को उसने वहाँ पर देखा वो कोई और नहीं बलकि वो खुद था और उसी के हमसकल ने उसे गंच से फायर कर उसे मारने की भी कोशिस की थी अब गेब जैसे ही TK को ये बात बताता है तो TK को लगता है कि गेब की मान से एक इस्तिती सही नहीं है और वो गेब को MRI कराने के लिए कहती है क्योंकि TK भी खुद एक जानवर की डॉक्टर होती है और उसे लगता है कि गेब के दिमाग के अंधरुनी हिस्से में भी चोट लग चुकी है अब इसके बाद गेब को MRI मशीन में भीजने की त्यारी होती है तो उसकी बाडी से हर एक मैटल की बनी चीज को निकाल लिया जाता है और साथे साथ उसकी साधी की रिंग को भी निकाल लिया जाता है और अब इसके बाद गेब MRI मशीन में एंटर कर जाता है बाहर से डॉक्टर जब गेब को इंस्ट्रक्शन दे रहा होता है तो तब ही यहाँ पे यूला आ जाता है जो कि डॉक्टर को गन पॉइंट पे ले लेता है और यूला यहाँ पे डॉक्टर और गेब को मारे कि तभी यहाँ पर रोडे कॉलर फंचा जाते है और यहाँ पर गोली बारी सुरू हो जाती है वहीं MRI मसीन के अंदर लेटा गेब भी समझ जाता है कि यूला उसे मारने यहाँ पे भी आ चुक है वहीं भार CCTV कैमरा में पुलिस वालों को भी यूला दिख जाता है लेकिन वो सब यूला को गेब समझ लेते हैं इधर अंदर अब यूला और एजेंट्स के बीच गोली बारी हो जाती है और भार पुलिस वालों को लगता है कि गेब यहाँ पर फैरिंग कर रहा है रोडेकर और फंच के साथ कई पुलिस वाले यूला के उपर फैर कर देते हैं लेकिन यूला की रप्तार के आगे गोली की रप्तार भी कम पड़ जाती है वहीं गेब भी अब MRI मेशिन से भारा जाता है और यूला के साथ उसकी लड़ाई हो जाती है ये देख हम सब रोमांचित हो जाते हैं चौकी गेब तो काफी अच्छी तरीके से यूला से लड़ाई करता है जिसके बाद यूला को यहाँ से भागना जी पड़ता है और इसके बाद गेब भी अपने कपड़े पहन लेता है ये उसने पास कोई हत्यार है लेकिन पुलिस वाले उसे अगवा करने की कोशिस करते हैं जिससे गेब की पुलिस वालों के साथ भी लड़ाई हो जाती है और गेब को यहां से भागना ही पड़ता है लेकिन जाने से पहले वो अपनी पत्नी को कहता है कि वो से घर पे मिल जाएगा वो ही अब रोडेकर और फंज की हालत खराब हो जाती है क्योंकि उन्होंने अभी-अभी यूला और गेब का आमना सामना होते वे देखा और उन्हें ये पता लग जाता है कि ये भी बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है और अगर इन दोनों में से कोई भी एक मर गया तो दोसरा सारे भर्मांडों पे राज करेगा इसलिए अब ये दोनों एजेंट मुस्किल में पढ़ जाते हैं रोडेकर फंज को समझाता है कि वो यूला को पकड़ने उसके पीछे जा रहा है और अगर जरूरत पड़े तो वो यूला को मार भी देगा चाहिए उसे खुद की ही जान क्यों ना गवानी पड़ जाए तो वहीं फंज गेब के पीछे जाएगा और उसे संभालेगा अब ये दोनों एजेंट यहां से अलग हो जाते हैं और फंज गेब का पीछा करता है तो वहीं रोडे कर यूला का पीछा करता है लेकिन गेब को एसास हो जाता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है और वो फंज को पकड़ भी लेता है वो से गन पॉइंट पे लेके उसे पूछता है कि वो कौन है और उसका पीछा क्यों कर रहा है तो यहाँ पर फंच से अपनी पैचान बताता है कि वो एक मल्टीवर्स एजेंट है फंच से सारी बाते समझाता है कि भरमाड़ सिर्फ एक नहीं होता बल्की ये कई सारे होते हैं और हर एक ब्रहमाण में कभी उसका एक हमसकल हुआ करता था लेकिन यूला ने हर ब्रहमाण में जाकर अपने हमसकलों को मार दिया और अब गेब यानि उसके रूप में उसका सिर्फ एक हमसकल बचा हुआ है और यूला ने ये इसले किया ताकि वो भगवान बन पाए और उसे मारने के बाद यूला सच में काफी सक्ति साली हो जाएगा तो वो यूला के साथ उसकी लड़ाए में उसका साथ देना चाहता है दूसरी तरफ रोडेकर भी यूला को गन पोइंट पे ले लेता है और उसे गाड़ी रोकने के लिए कहता है रोडेकर उसे बताता है कि वो खुद को उसके हवाले कर ले वरना वो उसे जान से मार देगा लेकिन यूला पल भर में सारा खेल पलड़ देता है वो रोडेकर को इतनी बुरी तरह मारता है कि रोडेकर अदमरा हो जाता है और अब रोडेकर को लग जाता है कि वो अब नहीं बच पाएगा तो वो अपने हाथ में एक भ्यहत खतरनाक बॉम को पकड़ लेता है और वो उस बॉम को डेटोनेट कर पाए कि बिजली की रापतार से यूला उस बॉम को उसके हाथ से छिल लेता है और रोडेकर को जान से मार कर उस बॉम को अपने पास ही रख लेता है क्योंकि ये बॉम काफी विद्वन सक और खतरनाक होता है और इस तरह यहाँ पर रोडेकर भी मारा जाता है इसी पल अब यहाँ पर पुलिस आ जाती है जो कि यूला को धमकी देती है कि वो आपने आपको उनके हवाले कर दे लेकिन यूला उनको भी बहुती बुरी तरीके से मार देता है यूला पूरी तरह से काबो के भार हो जाता है तो वहीं इदर फंज को भी पता लग जाता है कि रोडे कर मारा जा चुका है और अब वो गेब को बताता है कि पूरे भर्माण में सिर्फ वही है जो कि यूला का मुकाबला कर सकता है क्योंकि वो भी उसके ही जितना पावरफुल है लेकिन गेब उसके किसी भी बात को सीरेश ने लेता उदर हमें TK को दिखाया जाता है जो कि पुलिस वालों की बीच अपने घर को जा रही है पुलिस वालों को लगता है कि गेब ना अपना मानसिक संतुलन खो दिया है इसलिए गेब TK पे भी हमला कर सकता है तो यहाँ पे पुलिस TK को प्रोटेक्शन देती है अब जब TK घर आती है तो पुलिस उसके घर में चान बिन करने लगती है इस आसमे कि गेब इसी घर में चिपा हुआ होगा TK जब वास रूम में जाती है तो वो वहाँ के वास बेसन में खूल लगवा देख लीती है और उसे पता लग जाता है कि हो ना हो गेब इसी घर में चिपा हुआ है तो वो यहाँ पे पुलिस ओपिसर से बात करती है कि वो अभी अपने कमरे में रेश्ट करना चाती है तो पुलिस उसके कमरे को छोड़ कर बाकी कमरों की चानबीन कर सकते हैं और अब इसके बाद पुलिस ओपिसर टीके की बात मान कर रूम से भारा जाता है और इसी पल टीके को उपर एटिक से आवा जाती है और वो एटिक खोलती है तो पाती है कि गेव वहाँ पर छिपा हुआ है गेव उससे कहता है कि वो से गन पकड़ाए क्योंकि पुलिस वाले से बचने के लिए उसके पास हत्यार होने चाहिए वरना वो पुलिस वाले उसे मार देंगे तो यहाँ पर टीके ड्रावर में से गन निकालती है लेकिन इसी पल वो घर की भार की चट में गेव की हमसकल यूला को भी देख लेती है जिसको देख वो पूरी तरह सुन पड़ जाती है और अब उसे गेव की बातों पी पूरी तरह विश्वास हो जाता है कि गेव ने जो भी कुछ उसे बताया वो बिल्कुल सच कह रहा था लेकिन टेक के अब काफी मुस्किल में पड़ जाती है उसे ये तक ने पता कि एटिक में छिपावा गेव क्या असली गेव है या फिर भार छट में जो पुलिस से छिपने की कुछिस कर रहा है तो ये जानने के लिए वो एटिक वाले गेव के पास जाती है और कहती है कि जब वो पहली बार लैबरेरी में मिले थे तो उसने नहीं सोचा था कि उन दोनों को कभी ऐसा भी दिन देखना पड़ेगा तो इस पे गेव उसे कहता है कि हाँ लेकिन वो दोनों हमेशा से एक दुसरे के लिए ही बने थे ये सुनते ही टेके गेव पर गन तान देती है क्योंकि उसे पता लग जाता है कि ये गेव नहीं बलकि यूला है क्योंकि गेव से वो कभी लाइबरेरी में मिली ही ने बलकि उन दोनों की पहली मुलाकात क्लिनिक में हुई थी लेकिन अब यूला नीचे आकर गन को पकड़ लेता है और उसे ही गन पॉइंट पे ले लेता है पुलिस ओफिसर यहां पे टीके को बचाने आता है लेकिन यूला उसे भी मार देता है बहार से गेव ये सब देख रहा होता है और गेव के सामने ही यूला उसकी पत्ती टीके को भी मार देता है और अब पुलिस वालो और यूला के बीच गोली बारी सुरू हो जाती है और मौका पाकर यूला यहां से भाग जाता है तो वहीं गेब को पुलिस वाले यूला समझकर उस पे ही फारिंग करने लगते हैं जिससे अब गेब को भी यहां से भागना पड़ जाता है लेकिन पुलिस उसका पीछा करती है तब ये आगे जाकर फंच गेब को अपनी गाड़ी में बिठा यहां से निकल जाता है अपनी पत्नी टेके की मौत के बाद गेब अब काफी दुखी हो जाता है और गुसे के आग में बो यूला को किसी भी तरह खत्म करना चाता है साथी फंच भी यहां पर अपने बॉस रोडे करका बदला यूला से लेना चाता है लेकिन दूसरी तरह फंच यूला की सक्तियों से अच्छी तरह वाकिफ है उसे पता है कि यूला को हराना लगबग नामुम्किन है क्योंकि उसकी बिजली जैसी फूरती के आगे बंदो की गोली भी काफी धीमी लगती है लेकिन गेब उसको बताता है कि साथ वो भूल रहा है कि गेब भी उतना ही ताकत वर है जितना है कि यूला और आगे फंच एक पैट्रोल पंपर अपनी कार को रोग देता है और गुस्से कि आग वो अपनी पत्नी की मरने के पर्थिसोद में गेब यहाँ पे एक लोहे के पूल को एक ही लात में तोड़ देता है जिससे यहाँ पर दुकानदारीन दोनों को काफी खरी कोटी सुनाता ह और आश्चरे से ये सौपकी पर इस ब्रहमान में रोडेकर का हमसकल लूता है जिसको देख फंच भावक हो जाता है क्योंकि रोडेकर उसका बौस हुआ करता था फंच उस आदमे को कहता है कि भले ही वो उसे नहीं जानता हो लेकिन वो बस उसका सुक्रिया करना चाता है क् और गेब भी अब यूला को खतम करना चाता है तो फंच गेब को अपनी गाड़ी में बिठाकर उस जगह के लिए निकल जाता है जहां पी वर्म होल पॉर्टल खुलने वाला है क्योंकि वो एक मल्टि वर्स एजेंट है तो उसे पता है कि पॉर्टल कहां पे खुलने वाला अब एक लंबा सपर्ट है करने के बाद फंच और गेब पोर्टल वाले एरिया में आ जाते हैं गेब को महसुस हो जाता है कि यूला उसके आसपासी मौजूद है कि तभी यहां फे फंच को यूला नजर आ जाता है और वो यूला फे फैरिंग करने लगता है लेकिन यूला गोलियों से आसानी से बच जाता है और इसी वक्त फंच को पता लगता है कि यूला ने इस जगे पे वही खतरनाक बॉम प्लाइंट किया हुए जो कि उसने तब रोटेकर से छीन लिया था तो वो तुरंती गेब को छिपने के लिए कहता है और बम फटने के बाद 20 सेकेंड तक सांस लेने के लिए मना करता है जिसके बाद इस जगे पे एक बहुत पहानक बिसपोट हो जाता है जो कि यहां की सारी चीजों को तहस्नेस कर देता है बॉम का सरकम होने के बाद फंच देखता है कि ये वहाँ पर नहीं है और इसका फैदा उठा यूला फंच पर हमला कर देता है अलांकि फंच बहुत भादूरी से यूला से लड़ाई करता है लेकिन यूला तो फिर भी यूला होता है उसके आगे फंच की भादूरी पानी भर देती है और वो फंच की अच्छे से दुलाई कर देता है फंच का वो पैर भी तोड़ देता है बेचारा फंच लंगडाते वे अपनी बंदूक लेने जाता है लेकिन यूला उसकी दुलाई कर देता है और इससे पहले फंच मारा जाए यहाँ पे गेव आ जाता है और अब यह दोनों महाबली एक दुसरे के सामने होते हैं दोनों ही यहाँ पर अपने अस्तितों की लड़ाई लड़ते हैं और इस लड़ाई में कभी यूला का पलड़ा भारी पड़ता है तो कभी गेव का क्योंकि दोनों ही एक समान रूप से ताकत वर हैं लेकिन यूला के पास लड़ाई का काफी experience होता है उसे पता है कि कैसे उसे अपने हम सकल को मारना है क्योंकि ये काम वो 123 बार पहले भी कर चुका है और यहीं पर गेब मात खा जाता है यूला की फूरती और रबतार के आगे गेब की चमक भी फिकी पड़ जाती है और यूला गेब को ध्रहसाई कर जमीन पे गिरा देता है लेकिन इसी पर गेब अपने हाथ के उंगलियों को देखता है जहां पर उसकी वैडिंग रिंखा चाप अभी तक होता है गेब को ये देख अपने पतनी टेके की यादाने लगती है लेकिन अप टेके उससे हमेशा के लिए दूर जा चुकी है ये सब याद कर गेब फिर से खड़ा हो जाता है और जैसे कहा जाता है कि घैल सेर और भी खतरनाक होता है वैसे ही गेब अपनी पूरी ताकत से यूला से लड़ाई लड़ता है और अब वो यूला की अच्छे से दुलाई भी कर देता है लेकिन वो खुद भी काफी बुरी तरह जखमी हो गया है तो वहीं फंच भी अब काफी जखमी हो आपड़ा है और इसी वक्त यहाँ पर वार्मोल पोर्टल खुल जाता है जिससे ये तेनो टेलिपोर्ट होके अलफा यूनिवर्स आ जाते है जहां पर सारे मल्टिवर्स एजेंट रहते हैं लेकिन यहाँ पर भी यूला एक चाल चलता है और वो उन एजेंट्स को खुद को गेब और गेब को यूला बताता है जिसके बाद सारे एजेंट एक लोहे की चेयर में गेब को यूला समझकर बान देते हैं और अब वर्मोल से गेब को नर्क की दुनिया यानि हेडेस यूनिवर्स में बेज़ा जाएगा तब ही यहाँ पर फंच बड़ी मुश्किल से खड़ा हो जाता है फंच गेब के हाथ में रिंग के निसान को देख लेता है और तुरंट सारे मल्टिवर्स एजेंट को बताता है कि यह यूला नहीं है बलकि यह तो गेब है यूला तो अभी जमीन पर पढ़ा हुआ है जिसके बाद यहाँ पे गेब को आजात कर लिया जाता है और फिर यूला को चेर से बान लिया जाता है और उसे वर्म हूल पोर्टल के जरीए हेडिस यूनिवर्स यानी नर्क की दुनिया में भिज़ दिया जाता है और इस तरह से बर्मांड को बैलेंस रखने के लिए ये सारे मल्टिवर्स एजेंट यूला को मारने की बजाए नर्क में भेज देते हैं तो वहीं अब मल्टिवर्स एजेंट का सीनर गेब को भी उसके ही यूनिवर्स याने की चारिस यूनिवर्स में भेजना चाता है लेकिन फंच उन्हें ये करने के लिए मना कर देता है क्योंकि वहाँ पर पुलिस गेप को मार देगी क्योंकि 24 यूनिवर्स में जितने भी कतल और क्राइम यूला ने किये उन सब की ही सजा गेप को दी जाएगी तो Funch को पता है कि उसे Gabe को कहा और कौन से यूनिवर्स में भेजना है जहाँ पर Gabe बिल्कुल सुरक्चित रहे तो फिर इसके बाद Funch Gabe को वर्मोल पोर्टल के थूरू किसी उन्नौन यूनिवर्स में भेज देता है जहां पर गेब सडक पे पड़े एक जखमी डॉक को हाथ में पकड़ पास के क्लीनिक पे ले जाता है और जैसे वो डॉक्टर को देखता है तो उसे धक्का लगता है और वो कुछ भी नहीं बोल पाता है क्योंकि ये डॉक्टर और कोई नहीं बल कि इस युनिवर्स की टीके होती है जो कि इस युनिवर्स में भी एक डॉक्टर है और ये सीन हम और्डियन्स को सोच में ढाल देता है कि ऐसे कैसे हो सकता है तो दरसल मेरे हिसाब से वर्मूल पोर्टल से इस बार गेब टाइम ट्रैवल कर फीचे के समय में आ गया होगा जब वो पहली बार टीके को क्लीनिक पे मिला था और बाद में इन दोनों की साधी भी भी थी या फिर ये भी हो सकता है कि इस यूनिवर्स में टीके की एक हमसकल है जो कि इस बर्मान में भी एक्तिफाक से एक डॉक्टर है खेर इसमें आपकी क्या राही है ये तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं मूवी के आखरी सीन में हमें यूला को नर्क में दिखाय जाता है जहां पे नर्क के सारे राक्चत उसे घुर रहे होते हैं और यूला उनको बताता है कि वो उन सब का भगवान है लेकिन वो उसको भगवान मानने की बजाय उससे लड़ाई करना शुरू कर देते हैं और यूला की यहां पे खतरनाक फाइट हो जाती है लेकिन वो यहां पर भी सब भारी पढ़ जाता है और इसी के साथ यह कहानी यहीं पे खतम हो जाती है दोस्तो अगर आपको मेरा यह एक्स्प्लेनिशन पसंद आया हो तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक कर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट कर सकते हो